हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKS OFFICIAL में। इसके पिछले क्लासेस में हम सभी Science Special Series का फिफ्टींथ क्लास किए थे। यह क्लास टोटली rrbalp पर फोकस किया गया है, जिससे आप अपनी एएलपी का एग्जाम आसानी से प्रिपेयर कर सकते हैं। क्लास को अंत तक देखें ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा इम्प्रूव कर सकें। यह Science Special Series आप सभी को कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि rrbalp technician से रिलेटेड जितनी भी क्लासेस होती हैं वह आप तक मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, सहसंयोजी यौगिक समानता निम्न में से कौन सा गुण धर्म प्रदर्शित नहीं करते हैं? ऑप्शन ए, यह विद्युत और ऊष्मा के कुचालक होते हैं। ऑप्शन बी, यह इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से बनते हैं। ऑप्शन सी, यह समानता आयन नहीं बन, बनाते। ऑप्शन डी, यह कार्बनिक विलायक में विलय नहीं होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। देखिए, पहले हम लोग जान लेते हैं कि सहसंयोजी यौगिक या बंधन क्या होता है। देखिए, तत्वों के परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन के साझेदारी के फलस्वरूप बनने वाले बंधन को सहसंयोजी बंधन कहते हैं। ठीक है, ये आप जान लिए। फिर एक बार समझ लीजिए, तत्वों के परमाणु के बीच इलेक्ट्रॉन के साझेदारी के फलस्वरूप बनने वाले बंधन को सहसंयोजी बंधन कहते हैं। जैसे में आप समझ लीजिए सी एच फोर यानी जो मीथेन है और सी टू एच सिक्स, ये जो है सहसंयोजी बंधन के कुछ उदाहरण है। ठीक है, इतना आप लोग जान लीजिए। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। देखिए, सहसंयोजिक यौगिक सामान्यतः कार्बनिक विलायकों में विलय नहीं होते हैं, यह इस गुणधर्म गलत है। यहाँ पर क्या पूछा है कि कौन सा गुणधर्म प्रदर्शित नहीं करते हैं पूछा है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यह कार्बनिक विलायक में विलय नहीं होते हैं, ये गलत है। जबकि कार्बनिक यौगिक कार्बनिक विलायकों में विलय लेकिन जल में अविलय होते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। सहसंयोजी यौगिक समानतः निम्न में से कौन सा गुणधर्म प्रदर्शित नहीं करते हैं? तो यह कार्बनिक विलायक में विलय नहीं होते हैं, ये नहीं होगा, इसलिए इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। I hope आप लोग पूरे अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोबेरेनर के त्रिक की उपलब्धि क्या थी? ऑप्शन ए, अणुओं की परमाणुकता का अध्ययन करने वाला पहला प्रयास। ऑप्शन बी, तत्वों के गुणधर्मों को परमाणु द्रव्यमानों के साथ जोड़ने का पहला प्रयास। ऑप्शन सी, तत्वों के रंग का अध्ययन करने का पहला प्रयास। ऑप्शन डी, परमाणुओं के आकार का अध्ययन करने का पहला प्रयास। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग कमेंट करके जल्दी से बताइए। डोबेरेनर के त्रिक की जो उपलब्धि थी वो क्या थी? तो तत्वों के गुणधर्म को परमाणु द्रव्यमानों से जोड़ने का पहला प्रयास। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डोबेरेनर के त्रिक की जो उपलब्धि क्या थी? तो तत्वों के गुणधर्म को परमाणु द्रव्यमानों के साथ जोड़ने का पहला प्रयास किया गया था। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए, इन्होंने तत्वों के तीन तीन की श्रेणी का निर्माण किया, जिसमें मध्यवर्ती तत्वों का परमाणु भार अन्य दोनों तत्वों के परमाणु भार का क्या होगा, औसत था। और तत्वों को आधुनिक नियम, आधुनिक समय में प्रथम बार व्यवस्थित करने का पहला प्रयास डोबेरेनर ने ही किया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर न्यूमेरिकल आ गया। तो ये हमारा जो एएलपी है टोटली न्यूमेरिकल पर ज्यादा फोकस किया गया है। न्यूमेरिकल इसमें जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम के लिए। तो चलिए देखते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन। दो माध्यमों को पृथक करने वाले इंटरफेस पर आपतित एक प्रकाश किरण का मार्ग नीचे दिए गए चित्र में दर्शाया गया है। देखिए, एक दो माध्यम है, मीडियम ए और मीडियम बी। ठीक है, इन दोनों को पृथक करने वाले इंटरफेस, ये जो इंटरफेस है, ये दोनों माध्यम, जो माध्यम ए और माध्यम बी, इन दोनों को पृथक यानी अलग करने का जो इंटरफेस है, इस पर एक आपतित प्रकाश की किरण मार्ग नीचे दिए गए चित्र पर दिखाया गया है। ठीक है, तो पूछा क्या है, माध्यम बी के सापेक्ष, माध्यम जो बी है इसके सापेक्ष माध्यम ए का अपवर्तनांक किसके बराबर है। तो चलिए इसको निकालते हैं, कैसे निकलेगा। देखिए, अपवर्तनांक जो होता है, अपवर्तनांक का जो फॉर्मूला होता है साइन आई बटा साइन are. तो चलिए इसे हम लोग देखते हैं। साइन 45 यहाँ पर दिया गया है, पहला कितना है तो 45। तो साइन 45 का जो मान होता है कितना होता है, वन बाई रूट टू। और साइन 30 है यहाँ पर, साइन 30 का मान कितना होता है वन बाई टू। तो इसका अगर जब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, one by root two into two by one. तो ये क्या हो जाएगा, तो रूट टू इसका आंसर आ जाएगा।
तो चलिए इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी से कमेंट कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रूट टू इसका आंसर हो जाएगा। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। ये फॉर्मूला आप लोग याद रखिएगा, mu equal to sine I बटे साइन are, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो माध्यम बी के सापेक्ष माध्यम ए का अपवर्तनांक रूट टू के बराबर होगा। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी दिए गए पदार्थ के तार की लंबाई आई और प्रतिरोध आर है। इस पद्धति से निर्मित पहले वाले तार की तीन गुना लंबाई और दो गुना अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले एक अन्य तार का प्रतिरोध इनमें से किसके बराबर होगा? तो चलिए ये भी न्यूमेरिकल है, इसको भी हम लोग सॉल्व करते हैं। आप लोग को जानना चाहिए जो रेसिस्टेंस होता है यानी प्रतिरोध होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है, रो एल बाई ए, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो इसके ऊपर हम लोग डिराइव करेंगे। तो रो यहाँ पर कितना दिया है, तो तीन गुनी तीन गुना लंबाई, तो थ्री एल बटे दो गुनी अनुप्रस्थ काट, तो दो गुना अनुप्रस्थ काट इसका एरिया, तो इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा कॉमन निकल गया थ्री बाई टू और इधर रो एल बटा ए, ठीक है। तो इसका रेसिस्टेंस कितना निकला, three by two R. I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, three by two R इसका ऑप्शन हो जाएगा। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। ये जो फॉर्मूला है इसको आप लोग को हमेशा याद रखना पड़ेगा कि रेसिस्टेंस का कितना होता है, रो एल बाई ए, ठीक है। रेसिस्टेंस का फॉर्मूला क्या है, रो एल बाई ए, इससे हम लोग ये डिराइव कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? ऑप्शन ए, कथन एक देख लीजिए, चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता छड़ चुंबक के केंद्र में सर्वाधिक प्रबल होती है। कथन दो, कोई भी दो चुंबकीय बल रेखाएं प्रतिच्छेदित नहीं कर सकती। कथन तीन, चुंबकीय बल रेखाएं बंद सतत वक्र निर्मित करती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग कमेंट कीजिए। देखिए मान लीजिए ये एक क्या है, छड़ चुंबक है, इसका नॉर्थ और ये साउथ, ठीक है। तो जो चुंबक के बाहर जो होती है ये नॉर्थ से साउथ की ओर गमन करती है, ठीक है। नॉर्थ से किसके तरफ, तो साउथ के तरफ ये गमन करती है, ठीक है। और अंदर में किसके तरफ, तो छड़ चुंबक के अंदर जो होता है ये साउथ टू नॉर्थ में क्या होती है, गमन करती है। ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो देखिए चुंबक बल रेखाएं के संबंध में सही कथन क्या है, तो कोई भी दो चुंबकीय बल रेखाएं प्रतिच्छेदित नहीं कर सकती हैं, दो चुंबकीय बल रेखाएं आपस में प्रतिच्छेदित नहीं कर सकती हैं, तो इसका कथन दो जो है ये राइट है, ठीक है। उसके बाद क्या है, कथन एक जो है चुंबकीय क्षेत्र की प्रबलता छड़ चुंबक के केंद्र में सर्वाधिक प्रबल होती है, तो भाई केंद्र में नहीं, केंद्र में सर्वाधिक प्रबल नहीं होती है, तो ये गलत हो जाएगा। कथन तीन देखिए, चुंबकीय बल रेखाएं बंद सतत वक्र निर्मित करती है, तो ये बंद सतत देखिए आप लोग ये निर्मित तो कर रही है, ठीक है, ये आप लोग देख ही रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा कथन, ये कथन सही हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट कीजिए आप लोग। कमेंट नहीं कीजिएगा तो कैसे पता चलेगा कि आप लोग की जवाब जो है ये आंसर दे रहे हैं वो कितना सही हो रहा है, ठीक है, इसलिए कमेंट देना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो चलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ये जो डी है कथन दो और तीन, दो और तीन कथन सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लड़का एक लेंस का प्रयोग करके एक दूरस्थ वस्तु का एक स्पष्ट प्रतिबिंब एक पर्दे पर फोकस करता है। लेंस और पर्दे के बीच की दूरी लगभग कितने के बराबर होगी, ये आप लोग को फाइंड करना है। मान लीजिए कोई भी एक लेंस ले लेते हैं, मान लीजिए ये उत्तल लेंस ले लिए, ठीक है, इसके बीचों बीच से एक यहाँ पर हम लोग इसका केंद्र बना दिए। मान लीजिए एक रेखा ऐसे आई और ऐसे काटते निकल गई, ठीक है, दूसरी जो आई और इसको ऐसे काटते निकल गई, ठीक है। तो ये दोनों कहाँ पर मिले, इस पॉइंट को हम लोग क्या कहेंगे, फोकस टू, ठीक है। मान लीजिए हम लोग एक अवतल लेंस भी ले लिए, ठीक है, ये बीच का यहाँ से आपतित किरण हुआ, ठीक है, और एक यहाँ से आपतित किरण हुआ, दोनों कहाँ से निकल जाएंगी, ऐसे निकल जाएंगी, लेकिन इनका जो आपतित यहाँ पर होगा, ये प्रतीत कहाँ पे होगा, यहाँ पर होगा, तो इसको कहते हैं एफ वन, एफ वन। तो ये सारे कहाँ पे मिल रहे हैं, तो ये सब फोकस पे मिल रहे हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ये आप लोग चित्र के माध्यम से समझ गए होंगे। मैंने एक उत्तल लेंस भी लिया और एक अवतल लेंस भी लिया, दोनों से पॉसिबिलिटी मैंने करके दिखा दिया, ठीक है। तो इस तरह से जो एक लड़का एक लेंस का उपयोग करके एक दूरस्थ वस्तु का स्पष्ट प्रतिबिंब एक पर्दे पर फोकस करता है, फोकस के लगभग इसके दूरी बराबर होगी, तो फोकस पे लेंस और पर्दे के बीच की दूरी लगभग फोकस के बराबर होगी, ठीक है। दूरस्थ वस्तु है तो अतः वस्तु संभवतः अनंत पर है और अनंत पर वस्तु क्या होगी, स्थिर वस्तु का प्रतिबिंब फोकस पर ही बनता है। जो अनंत पे वस्तु है वो उसका प्रतिबिंब फोकस पर बनेगा और जो फोकस पे है वो अनंत पे बनेगा। ये आप लोग जानते ही होंगे। आई होप आप लोग पूरा क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन एक, यदि कोई पदार्थ किसी अभिक्रिया के दौरान ऑक्सीजन का त्याग करता है तो उसे अपचयित हुआ कहा जाता है। कथन दो, यदि कोई पदार्थ किसी अभिक्रिया के दौरान हाइड्रोजन ग्रहण करता है तो उसे अपचयित हुआ कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग कमेंट कीजिए। देखिए दोनों कथन क्या है, सत्य हैं। कैसे, तो देखिए पहले हम लोग जान लेते हैं अपचयन और उपचयन, ठीक है। तो देखिए ऑक्सीजन का त्याग करना उसे हम लोग अपचयित हुआ कहते हैं। ऑक्सीजन का जो क्या होता है, ऑक्सीजन का त्याग करना उसे अपचयित हुआ कहा जाता है, इसलिए ये राइट है, पहला कथन सही है। दूसरा क्या है, हाइड्रोजन का ग्रहण करना, तो उसे भी अपचयित हुआ ही कहा जाता है। ये एक अपचयित में क्या होता है, ऑक्सीजन का त्याग करना और हाइड्रोजन का ग्रहण करना, ये रिडक्शन कहलाता है, यानी अपचयित कहलाता है, ठीक है। तो इसी का दो भाग में तोड़कर दे दिया है, एक में बोल दिया ऑक्सीजन का त्याग करना और दूसरे में बोल दिया है हाइड्रोजन का ग्रहण करना। दोनों केस में क्या होता है, ये ये अपचयित होता है, यानी रिडक्शन होता है, आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अपचयन किसे कहेंगे, तो ऑक्सीजन का त्याग करना और हाइड्रोजन का ग्रहण करना, यह क्या कहलाता है, तो यह रिडक्शन कहलाता है। क्या कहलाता है, रिडक्शन कहलाता है, ठीक है। और ऑक्सीडेशन क्या कहलाता है, तो इसी का उल्टा हो जाएगा, ऑक्सीजन का ग्रहण करना और हाइड्रोजन का त्याग करना, ये क्या क्या कहलाएगा, उपचयन कहलाएगा, यानी ऑक्सीडेशन कहलाएगा। क्या कहलाएगा, ऑक्सीडेशन कहलाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग जल्दी से कमेंट कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दोनों कथन सत्य हैं। आई होप आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में शामिल सही रासायनिक अभिक्रिया की पहचान कीजिए, ठीक है। ऑप्शन ए देख लीजिए, बी, सी और डी, इनमें से क्या होगा आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए, ठीक है। देखिए ब्लीचिंग पाउडर बनाने में शामिल सही प्रक्रिया क्या है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी वाला, ठीक है, ऑप्शन डी जो है यह इसका क्या हो जाएगा, सही शामिल हुआ है। देखिए कैसे, तो ब्लीचिंग पाउडर को कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहा जाता है। क्या कहा जाता है ब्लीचिंग पाउडर को? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहा जाता है, जिससे सी ए ओ एच का whole twice plus C L two दोनों मिलकर क्या बनेंगे, C A O C L two plus H two O, ठीक है। तो यह एक पीले सफेद रंग का कैल्शियम का ऑक्सीक्लोराइड चूर्ण होता है, इसमें क्लोरीन के समान ही तीक्ष्ण गंध पाई जाती है, ठीक है। तो क्लोरीन जो ब्लीचिंग पाउडर है, ठीक है, ये कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड कहा जाता है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन प्रजनन करने के लिए बीजाणुओं का उपयोग करता है? Option A fern, option B amoeba, option C yeast, option D आम। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग जल्दी से कमेंट कीजिए। देखिए जो फर्न जो होता है इसमें प्रजनन करने के लिए बीजाणुओं का उपयोग किया जाता है और बीजाणुओं द्वारा जनन अलैंगिक जनन की विधि है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। तो इसका right answer option A fern हो जाएगा। फर्न जो है प्रजनन करने के लिए बीजाणुओं का उपयोग करता है, ठीक है, कौन? फर्न। देखिए बीजाणुओं द्वारा चल बीजाणु मुक्त होकर सामान्य पादप की तरह जीवन व्यतीत करने लगते हैं, जैसे म्यूकर, राइजोपस, फर्न, ठीक है, ये सब क्या है, ये सब बीजाणुओं द्वारा जनन अलैंगिक जनन की विधि है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन है, एक एसी जनरेटर किस सिद्धांत पर काम करता है? ऑप्शन ए धारा ले जाने वाले चालक पर बल, ऑप्शन बी विद्युत धारा पर तापीय प्रभाव, ऑप्शन सी विद्युत चुंबकीय प्रेरण, ऑप्शन डी विद्युत चुंबकीय। इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट कीजिए। देखिए पहले हम लोग जान लेते हैं कि ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है। देखिए जब किसी कुंडली के सापेक्ष विद्युत फ्लक्स में परिवर्तन किया जाता है तो कुंडली में प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न होती है। इसी घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। तो इसका राइट आंसर यही होगा। एसी जनित्र यानी एसी जनरेटर विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए थोड़ा और जान लेते हैं। एसी जनरेटर का कार्यकारी सिद्धांत फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम है। ठीक है, और एसी जनित्र जो जनरेटर होता है यांत्रिक ऊर्जा का परिवर्तन विद्युत ऊर्जा में करता है, ये आप लोग याद रखिएगा। और विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का नियम किसने दिया? तो विद्युत धारा का तापीय प्रभाव का नियम जूल ने दिया। इसका राइट आंसर जूल हो जाएगा। ठीक है, जूल ने क्या दिया? तो विद्युत धारा के तापीय प्रभाव का नियम। और विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत किसने दिया? तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत फैराडे ने दिया। ये बहुत बार पूछता है, ये आप लोग याद रखिएगा कि फैराडे ने क्या दिया था? तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण का सिद्धांत दिया था। I hope आप लोग पूरा समझ गए होंगे।
आप अगर क्लास अंत तक देख रहे हैं तो कमेंट करके बताएं कि टॉप टेन प्रश्नों में से आप कितने प्रश्नों का सही सही जवाब दिया है। अगर कोई क्वेश्चन में आपको डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। मन लगाकर पढ़ाई करें। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।